So friends, it's my birthday outfit. कैसा है कमेंट करके बताइएगा। And this is my birthday look, very simple, फिर भी कैसी लग रही हूँ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सिंपली मैंने काजल लगाया है, लिपस्टिक लगाया है, बस दैट्स इट. तो चलिए थोड़ा सा पिक शेयर कर दे रही हूँ बर्थडे का, फिर आगे आप लोग ब्लॉग एंजॉय कीजिएगा। बर्थडे के सुबह सुबह जैसे ही मैं सो के उठी, मुझे टू थाउजेंड मिले। किसकी तरफ से आगे मैं आप लोगों को उनसे मिलवा दूँगी। ये देखिए, तो ये मेरे पापा हैं। अभी हम लोग आए हैं रेलवे स्टेशन और <laughs> रेलवे स्टेशन देख के आप लोग सोच रहे होंगे कि हम लोग कहीं जा रहे हैं। तो अभी तो नहीं जा रहे हैं, हाँ, लेकिन जाना है तो हम लोग टिकट करवाने आए हैं और हस्बैंड अंदर गए हैं टिकट करवाने। हम लोग कहाँ जा रहे हैं जल्द ही मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। वैसे हिंट्स दे दूँ, हम लोग कहीं हिल स्टेशन पर जा रहे हैं।
ले रहे हैं मैम, कलर नहीं आएगा उसमें।
हम्म? और वहाँ जाना है तो जाने से पहले वहाँ के लिए शॉपिंग भी करनी है, तो अभी हम लोग आए हैं शॉपिंग करने। और ये मैं अपने लिए नहीं ले रही हूँ, आप लोगों को जल्द ही पता चल जाएगा कि ये मैं किसके लिए ले रही हूँ। तो चलिए आप लोग भी डिज़ाइन देखिए और आगे मैं रॉ वीडियो ही रहने दूँगी। और मैं सिंपल सूट ही देख रही हूँ, जिनके लिए लेना है वो लोग बहुत हेवी सूट नहीं पहनती हैं। कॉटन में लेना है, प्योर कॉटन में, बट बहुत ज़्यादा तरक भड़क वाला नहीं चाहिए, सिंपल ही चाहिए, नॉर्मल ही चाहिए। तो मैंने इनको बोला है कि कपड़े की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, कॉटन में होना चाहिए, बट सिंपल ही हो, तो वैसा ही दिखा रहे हैं। इनके यहाँ जैसा बोलो वैसा दिखाते हैं। ये जो पिंक सूट अभी दिखा रहे हैं ये मुझे अच्छा लगा, तो एक तो ये लेना है, एक और आगे मैं आप लोगों को दिखाऊंगी, तो आप लोग भी देख लीजिए पिंक सूट को और आप लोग बताइए, अपनी राय दीजिए कि कैसा है।
ये प्योर कॉटन है।
जी जी, जो भी दे रहे हैं सब प्योर कॉटन है।
तो ये वाला मुझे अच्छा लगा।
हाँ ठीक। ऐसा भी बहुत चला हुआ है, अभी लेके भी गए थे पिंक में। जब जब भी तीसरी बार आए हैं, तीसरी बार भी ये दिखाया गया है।
चल ही रहा है अभी, अभी यही सब चल ही रहा है, अभी ये सब चल ही रहा है ज़्यादा।
बहुत सारे लोग कमेंट में बोलते हैं कि आपने शॉप का नाम तो बताया ही नहीं, खासकर जो मुजफ्फरपुर से हैं। तो आप लोग कमेंट तो करते नहीं हैं, रेगुलर कमेंट कीजिए, पूछिए तो मैं ज़रूर बताऊंगी, ऐसा नहीं है। वैसे मैं यहाँ पर प्रमोशन करने नहीं आई हूँ इस शॉप का, मुझे इस शॉप का कपड़ा अच्छा लगता है तो यहाँ पर मैं आती हूँ और मेरा काम है ब्लॉगिंग करना, तो मैं ब्लॉगिंग भी करती हूँ। अगर आप लोग पूछेंगे तो मैं शॉप का नाम बता दूँगी, ऐसा नहीं है कि मैं नहीं बताऊँगी, लेकिन आप लोग पूछिए पहले, कमेंट कीजिए।
तो चलिए अभी एक और लेना है, एक तो हमने डिसाइड कर लिया है पिंक वाला, अभी एक और लूँगी और घर जाके दोनों सूट मैं आप लोगों को दिखाऊँगी। तो वीडियो में बने रहिए और बहुत ही अच्छे अच्छे इंटरेस्टिंग ब्लॉग आने वाले हैं, तो मेरे चैनल पर भी इंगेज रहिए। जैसे अभी हम लोगों का टूर होने वाला है तो हम लोग टूर पर जाने वाले हैं, तो वो सब ब्लॉग भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। और आज मेरा बर्थडे भी है, रात के बारह बजे जो केक कट हुआ था उसका ब्लॉग तो मैंने शेयर कर दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। अगर कोई पूछेगा कि बर्थडे वाले दिन मैंने सुबह से लेके शाम तक क्या किया, तो बस मेरा घूमना हुआ। पहले मैं रेलवे स्टेशन गई टिकट के लिए और फिर यहाँ शॉप पे आई हूँ, फिर और भी मार्केट में छोटा-छोटा कुछ-कुछ काम था, तो वो सब करते करते अंधेरा हो गया। अंधेरा होने के बाद हम लोग घर पहुँचे थे। मतलब ये मेरा पहला बर्थडे है कि मैं पूरे दिन घूमते रह गई, बस घूमना घूमना घूमना, और शाम को इतना थक गई कि मैं आप लोगों को बता नहीं सकती। और बर्थडे को लेके कुछ प्लानिंग भी नहीं था, जैसे नॉर्मली हम लोग अपना बर्थडे मनाते हैं, एनिवर्सरी मनाते हैं तीन लोगों के साथ ही, तो वैसे ही सब कुछ मतलब जो भी बनाना होता बना लेते, खा लेते, या फिर कहीं चले जाते रेस्टोरेंट में, वहाँ पे खा लेते। लेकिन मेरी सिस्टर इन लॉ बगल में ही रहती हैं, तो उनका कॉल आया कि पार्टी दो, तो मैंने बोला ठीक है, मैं तो थक गई हूँ, शाम को तो मैं थक गई थी, तो मैंने बोला ठीक है सब कोई मिल के बनाते हैं और पार्टी करते हैं। मुझे दो सूट लेना था तो मैंने दोनों सूट ले लिया है। अब ये जो यहाँ पे <laughs> शॉप में भैया हैं, ये ज़बरदस्ती मुझे वुलन सूट दिखा रहे हैं कि आप देख लो, क्या पता आपको पसंद आ जाए, लेकिन अभी मुझे लेना नहीं है। लेकिन आप लोगों को पता ही है कि देखने के बाद अगर पसंद आ जाए तो फिर हम अपने आप को रोक भी नहीं पाते हैं। तो मुझे क्या, मेरे हस्बैंड को ही दो दो सूट पसंद आ गया, तो हमने दो उलन सूट भी लिया। और ये भैया हमेशा जानबूझ के ऐसा ही करते हैं कि दिखाने के बाद तो इनको पसंद आ ही जाएगा। सो गाइज अब हम लोग आ गए हैं कॉस्मेटिक की शॉप पे और यहाँ से मुझे अपने लिए लेना है लिपस्टिक और आईलाइनर भी लेना था कलर वाला, लेकिन इनके पास अवेलेबल नहीं था। तो यहाँ पर आप लोग भी देख लीजिए मेरी चॉइस, जब मैं खुद से ख़रीदती हूँ तो कौन सा ब्रांड ख़रीदती हूँ। वैसे तो आप लोग देखते ही हैं कि मेरे पास कितने अच्छे अच्छे ब्रांड के और कितने महंगे महंगे लिपस्टिक आते हैं प्रमोशन के लिए, लेकिन जो एक अपना चॉइस होता है ना कि खुद से जो ख़रीद के इस्तेमाल करो, तो मुझे एलेटिन बहुत पसंद है, सच में मुझे बहुत पसंद है। खुद से लेना हो तो मुझे एलेटिन बहुत पसंद है, अफोर्डेबल भी है और इसके अलावा लोटस भी अच्छा लगता है।
अस्सी दे दीजिए। चेंज नहीं है क्या?
चेंज नहीं है। ये भी चेंज नहीं सौ रुपया दीजिए ना, हो गया। अस्सी रुपये तो काटना है।
पकड़िए तो इसको थैला को।
बीस वाला अस्सी काटो।
देखिए गाइस मेरे बर्थडे का पार्टी हो रहा है। इसी से काम चल जाएगा ना? गोलगप्पा से? चल जाएगा?
मार्केट का काम ख़त्म करने के बाद अभी हम लोग आ गए हैं मॉल में और यहाँ से कुछ भी नहीं लेना था, बस एक पजामा लेना था, ये पैंट लेना था उलन वाला, तो इसी के लिए आए थे। बस ये लेके निकल जाएंगे, रुकेंगे नहीं, कुछ भी नहीं देखेंगे कि मॉल में क्या है क्या नहीं है। सो गाइज यहाँ पर पार्टी हो रही है, मेरे बर्थडे की पौड़ी हो रही है। तो ये सब है मेरे भांजा भांजी लोग और ये है मेरा खाना। क्या क्या बना है? मटर पनीर, खीर और कचौड़ी। सच बताऊँ तो मैंने अपने बर्थडे पर कुछ भी नहीं बनाया, थोड़ा बहुत मैंने किचन में इधर उधर कर दिया। सब्जी मेरे हस्बैंड ने बनाया, पूरे दो साल के बाद इन्होंने पनीर की सब्जी बनाई, खीर भी हस्बैंड ने ही बनाया। दो सिस्टर इन लॉ आई थी तो फिर एक ने आटा गूंधा और फिर दोनों ने मिलके कचौड़ी बनाया। तो मैंने कुछ भी नहीं किया, हस्बैंड ने सब्जी, खीर और सिस्टर इन लॉ ने कचौड़ी, तो इन तीनों ने मिलके ही बनाया। तो चलिए खाते हैं और आप लोग भी आ जाइए खाने। और सैलेड भी है जो कि बाद में आएगा, मैंने आप लोगों को नहीं दिखाया। तो चलिए ब्लॉग को एंड करते हैं। कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा ज़रूर, और मेरा आउटफिट कैसा लगा ये भी बताइएगा। और इसका रिव्यू आपको मेरे दूसरे चैनल परी हेल्थ एंड ब्यूटी पर मिल जाएगा। ये रंगरीति की कुर्ती है। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और भी इंटरेस्टिंग ब्लॉग के लिए मेरे चैनल पर इंगेज रहिए। मिलती हूँ अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.